है असलाम वालेकुम रिवर्ट्स आई होब के आप सब जो है वो फॉइन अंच शाइन होंगे कोन सी वेक्स बेस्ट है हमारे बोड़्डि के लिए आज मैं आपको बताओंगी के वेक्स जो है वो एजी वे के साथ जो है वो हम कैसे कर सकते हैं ये मेरे पास है मेराकी ब्रैंड की वैक्स ये जो ब्रैंड है ये दुबाई का ब्रैंड है इसको जो है मैंने दुबाई से इंपॉर्ट किया है इस तरह से जो है आप इसकी ये पैकिंग है इस तरह से जो है वो आप इसको open कर लेंगे और साथ ही साथ जो है हमारे पास wax heater जो है वो होना चाहिए उसमें जो है वो हम अपनी wax को जो है वो गरम करेंगे सो यह wax heater जो है यह automatic है इसलिए जितनी हीट जो है वो हमारी body बरताश कर सकती है या उसको जो है वो हीट चाहिए उतनी ही यह जो है वो गरम करेंगा और उसके बाद जो है मेरे पास wax creep वो है बहुत ही अच्छी wax creep है और बहुत ही hard है इस तरह से जो है वो हमने melt कर लेना है यह wax को एंड इस तरह से जो है वह हमें apply करना है और guys अगर आप जो है वो spatula की help से जो है wax करेंगे तो इस से जो है वो बहुत ही easily जो है वो आप wax कर सकते हैं और आपके जो क्लाइंट है उस पे इंप्रेशन भी जो है वो बहुत ही अच्छा जो है आपका जाता है इस तरह से जो है आपने बहुत ही अच्छे से जो है वेक्स को लगा लेना है और इस तरह से जो है वेक्स ट्रिप के साथ जो है बहुत ही अच्छे से इसको जो है वो रि चाहिए उसको साफ कर लेंगे एंड आपने जो है इसकी बहुत पतली सी जू है वो लेयर लगानी है तो गाइज आप देख सकते हैं कि इससे जो है आपकी स्कीन भी काफ़ी नीट हो गई है और कोई रैशी लगारा नहीं या कोई निशान जो है हमारी स्कीन पर नहीं हुआ इ जो हैं हमारी बोड़ी पर नहीं आते क्योंकि अक्सर हमने देखा है कि हम जो वैक्स करते हैं तो उससे क्या होता है हमें खारिश होने लग जाती है हमारे बोड़ी पे पिंपल्स वगएरा और निशान वगएरा बन जाते हैं और उससे जो हमें काफी जादा जो है वो पेन होत नीचें से बहुत ही अच्छे से उसको नेयुंगा आपको व्यक्स करना है ये एक ही दफ़ा में आपके सारे बाल इससे निकल जाएंगे और जो हमारे छोटे से छोटा बाल भी है वो भी हम इससे एजिली जो है वो निकाल सकते हैं तो मुझे ये बहुत ही अच्छी लगी तो मैंने सुचा कि ये क्यों ना ये आप लोगों के साथ भी शेयर किया जाएंगे मैं इसको जो है वो पर्सली जो है वो मैं इसको यूज करती हूँ अपने सेलोन पर क्यूंकि मैंने इसको यूज करके देखा है यह बहुत ही ऑसम है इसके रिजर्ट्स है वो बहुत ही आला है अगर आपको जो है वैक्स हीटर वैक्स क्रिप्स या फिर जो है आपको वैक्स ज तो आप देख सकते हैं इसके डिजर्ट बहुत ही ओसम डिजर्ट हैं एंड जैसा कि वीवर्स आपने देखा कि हम जो है यह आप वैक्स करने के लिए जो है आपके पास वैक्स क्रिप्स का भी जो है अच्छा होना बहुत जरूरी है तो यह जो हमारे पास है यह बहुत ही अच्छी वैक्स क्रिप्स है और स्पैचुलाज है वो भी बहुत ही अच्छे लकडी के स्पैचुलाज है तो यह जो है इसे आप लेक्स कर सकते है आं आर्म सर्ट कर जेहाँ अच्छति कर सकते हैं कर दिक्ष यह गार्ण तो अगर आपको कोई भी चीज चाहिए तो आप order करवा सकते हैं इस तरह से आपने रखना है और बहुत ही अच्छे से आपने इसको लगा लेना है अपने नीचे से प्लाइट का बाजू उसको पकड़ लेना है और इस तहां से आपने इसको उतार लेना है और आप देखेंगे के बहुत ही इसली जो है वह आप अब जो है वैक्स करना बहुत ही इजी हो चुका है अपने इसली जो है इसली हिसा है झाल लूड़를 आफे । आफ लूम कर दो झाल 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 आपको रिजर्ट अच्छे लगे हैं तो मेरी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें शेयर करें एंड कोमेंट करें मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई अला हापीश झाल झाल